तो आज मैं आपको crystal को टेस्ट करने का तरीका बताऊंगा। अब उससे पहले आपको crystal के बारे में थोड़ा सा मैं बता देना चाहूँगा। crystal कई सारे सर्किट्स में देखने के लिए मिलता है, जैसे आपका क्लॉक है, डिजिटल मीटर है, ऑडियो बोर्ड्स हैं, मोबाइल है और कई सारे सर्किट में crystal का है ना इस्तेमाल होता है। और अगर crystal कभी सर्किट में ख़राब हो जाए तो सर्किट काम नहीं करता है, Dead हो जाता है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको थोड़े से कुछ crystal का ना इमेज दे दूंगा, crystal किस किस टाइप के देखने के लिए मिलते हैं आप इस वीडियो के ना कॉर्नर पर देख सकते हैं। crystal कई टाइप के देखने के लिए मिलते हैं। दोस्तों crystal की वैल्यू मेगाहर्ट्ज़ पे होती है। मेगाहर्ट्ज़ यानी कि इसका सीधा सीधा संबंध फ्रीक्वेंसी से है। अब फ्रीक्वेंसी से है, थोड़ा सा मैं आपको बता देना चाहूँगा किस तरीके से काम करता है। एग्जाम्पल के लिए मैं इसी वाले crystal का इमेज बना लेता हूँ। इसमें दो लेग हैं और सर्किट में आप इसको है ना कैसे भी लगा सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आपने ऐसे लगाया तो ही काम करेगा, तो ऐसे भी काम करता है। यानी कि इसमें प्लस माइनस का कोई रोल नहीं होता है, जैसे आपके हाथ में आता है वैसे आप सर्किट में इसको इंस्टॉल कर सकते हो। ठीक है, अब यहाँ पर काम कैसे करता है थोड़ा बहुत मैं आपको बता देता हूँ, फिर मैं आप टेस्टिंग पे ले चलूँगा। तो जैसे यहाँ पर इसमें सिग्नल आया इस तरीके से, ठीक है, सिग्नल इसमें इनपुट किया और जो आउटपुट होगा इसमें सिग्नल कुछ इस तरीके से करेगा। सिग्नल को एम्पलीफाई करने का काम करता है और जो आईसी होती है वो इसी सिग्नल से काम करती है। अगर आपका crystal ख़राब हो जाता है तो आपका ये सिग्नल बन, बनना बंद हो जाता है और आपकी आईसी काम करना बंद होगी, आईसी को सिग्नल नहीं मिलेगा, आई, आईसी जो है Dead पड़ जाएगी और उसके बाद आपका आउटपुट में कुछ भी शो नहीं करेगा। आपने देखा होगा ना, इसमें अगर crystal ख़राब हो जाता है तो ये काम करना बंद कर देता है, डिस्प्ले में कुछ भी नहीं आता है। वैसे कि कुछ दिन पहले मैंने एक डिजिटल मीटर रिपेयर किया था एफजेड का, उसमें भी crystal ख़राब था। जब crystal ख़राब हो जाता है तो हमारा सर्किट Dead हो जाता है और मोबाइल भी काफ़ी बार crystal की वजह से Dead हो जाते हैं। अगर आप मोबाइल के फील्ड पे थोड़ा बहुत जानकारी लेना चाहते हो तो हमारे दूसरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, उसका लिंक आपको मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो दूसरे चैनल पर भी आप मोबाइल रिपेयरिंग का बेसिक्स सीख सकते हैं। तो ये देखिए इसमें crystal लगा हुआ है, तो ये तो एसएमडी में है और ये भी एसएमडी crystal है और बड़े वाले crystal ऐसे आते हैं और अलग-अलग इमेज मैंने आपको दिखा दी है। तो बाद में थोड़ा सा मैंने आपको इसके बारे में बता दिया है। बाकी डिटेल से जानने के लिए उसके लिए इसके सिग्नल्स को किस तरीके से हम देख सकते हैं, उसके लिए oscillator की ज़रूरत पड़ती है, वो अभी हमारे पास है नहीं। जब भी आएगा इन फ्यूचर कभी ना कभी मैं ऑर्डर कर ही लूँगा, तो उसके बाद मैं आपको डिटेल्स इसके बारे में बताऊंगा किस तरीके से है ना फ्रीक्वेंसी जनरेट करता है, यानी कि इसको आप एक सिंपल भाषा में फ्रीक्वेंसी जनरेटर कह सकते हैं। ठीक है, अब मैं आपको इसको चेक करना बताता हूँ। किसी भी सर्किट में जब crystal लगा हुआ रहता है तो crystal की जो वैल्यू है कुछ कैसे आती है मैं आपको दिखा देता हूँ। आप मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी के रेंज पे रख लीजिएगा, यानी कि बजर के रेंज पे। ठीक है, आपके पास कोई सा भी मल्टीमीटर हो तो उसमें आप इस तरीके से कंटिन्यूटी के रेंज में रखें crystal को, और यहाँ पर इसमें कंटिन्यूटी कर लेता हूँ मैं। हाँ, ये देखिए कंटिन्यूटी में सेट कर लिया है। अब यहाँ पर crystal की जो दो लेग है, आप दोनों लेग पे आप इस, इस तरीके से ना इसको लगाइएगा, इस तरीके से इसको लगाइएगा। एक सेकेंड, मैं इसको हाथ से पकड़ लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ। ठीक है, इस तरीके से लगाना है और आपको crystal में कोई भी वैल्यू नहीं मिलनी चाहिए। ठीक है, Dead, बिल्कुल जैसा आपका मल्टीमीटर पहले था बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर दिखाएगा, कोई भी इसमें वैल्यू नहीं आनी चाहिए crystal पे। देखिए अगर आपको कुछ भी वैल्यू crystal पे आती है तो आपका crystal ख़राब है, ठीक है। कोई भी वैल्यू दोनों तरफ से नहीं आनी चाहिए और भी कंटिन्यूटी मोड में। अगर गलती से भी कोई भी वैल्यू आती है, अगर एक दो तीन चार कुछ भी आए तो आपका crystal पूरी तरीके से ख़राब हो चुका है। तो जब crystal ख़राब हो जाता है तो बाकी आपको बता दिया सेट आपका Dead पड़ जाता है। मोबाइल भी हो सकता है, आपका ब्लूटूथ भी हो सकता है। काफ़ी बार जो ब्लूटूथ है ना Dead पड़ जाते हैं, तो एक बार crystal को चेंज करके देख लेना। आईसी को चेंज करके, आईसी मिलना इसका पॉसिबल नहीं, बट crystal तो मिल जाता है। तो एक बार जब ये Dead पड़ जाए, ख़राब हो जाए अचानक से, तो एक बार crystal को चेंज करके देख लेना। और इसकी एक लेग देखिए आईसी से कनेक्टेड होती है, ये देखिए ध्यान से देखो, ये देखिए यहाँ से आपका सिग्नल जो है आएगा और ये एम्पलीफाई होकर इधर से आईसी को सिग्नल देता है, फिर आईसी वर्क करती है। ठीक है, मैं आपको सीधी सीधी भाषा में बताऊं तो ये फ्रीक्वेंसी जनरेटर के रूप में काम करता है, ठीक है। तो सीधी सीधी भाषा में, बाकी डिटेल से आपको मैं समझा दूंगा जब मैं ऑसिलोस्कोप लेके आऊँगा, उसके बाद मैं आपको इसकी पूरी काली छली दिखाऊंगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर करना। Take care.